हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है MANOJ BODY WORK SHOP में। आज हमारे पास आई है टाटा की most selling vehicle tata intra V fifty pickup, जो ये अपने काफ़ी अच्छे लुक के लिए भी जानी जाती है और रोड प्रेजेंस भी काफ़ी बढ़िया है इसका। ये आप देख सकते हैं, इसमें आपको फ्रंट में क्रोम ग्रिल मिल जाता है और दो बड़े हेडलाइट भी मिल जाते हैं जो क्रिस्टल क्लियर है, जो नाइट में काफ़ी अच्छा आपको विजिबिलिटी प्राप्त कराएगा। और नीचे दो फॉग लैम्प का हॉजिंग भी मिल जाता है। और अब ये देख सकते हैं फ्रंट से इसका पूरा ग्रिल का जो सेटिंग किया हुआ है कंपनी ने, वो काफ़ी अच्छा और काफ़ी यूनिक किया हुआ है। ये फ्रंट से एक मिनट सेकंड के लिए किसी को भी नहीं लगेगा ये कि, कि ये पिकअप वैन है। ये आप देख सकते हैं intra pickup की बैजिंग आप देख सकते हैं क्रोम में मिला हुआ है आपको, जिसमें रस्टिंग का इशू नहीं आएगा। क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। आपने देखा होगा पिकअप को अपने स्टिकरिंग आता है जो नहीं चलता है। V50 का बैजिंग इधर भी है जो आपको क्रोम में प्रोवाइड किया गया है और ये भी काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है। ये आप देख सकते हैं, इसका विंडशील्ड को आप देख सकते हैं जो काफ़ी बड़ा ग्लास एरिया है और अंदर से काफ़ी अच्छा आपको बाहर का विजिबिलिटी मिलेगा। और दो बड़े वाइपर है, वाइपर भी मॉडर्न में है जो आपको काफ़ी अच्छा विंड को साफ़ करेगा। हमारे एरिया में अभी पानी पड़ रहा था तो मैंने चेक किया था विंडशील्ड, बहुत अच्छे से पानी को साफ़ कर देता है। आइए मैं आपको इस साइड से दिखा देता हूँ। इस साइड से भी आप इस गाड़ी को देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा पोस्चर लग रहा है देखने से। और देख सकते हैं कंपनी एक एयर इंटेक भी दिया हुआ है जो इंजन तक फ्रेश हवा पहुँचाएगा और आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा मिलेगा। इसका आप कार्गो बॉक्स को भी देखते हैं, इसमें हुक दिया हुआ है, आप लोडिंग करके उसे बांध ले कि आपका इधर उधर ना जाए। इसमें टायर, टायर देख सकते हैं, आपको अपोलो कंपनी का टायर मिल जाता है, दो सौ पंद्रह बाई पचहत्तर आर पंद्रह एट पी आर का मिल जाता है। और रिम साइज जो है वो आपको पंद्रह इंची का मिल जाता है। और इसमें जो इसका फ्रंट सस्पेंशन आपको मिलता है वो parabolic lift spring two leaps का मिल जाता है। और रियर में जो आपको मिल जाता है semi elliptical lift spring ten leaps का मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं डाल, ये जो इसका डाला की लंबाई जो आपको मिल जाती है कंपनी तरफ से वो 9.8 फीट का मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा है लंबाई और पिकअप के कंपैरिजन में काफ़ी बढ़िया है और कॉम्पैक्ट भी है पूरा। आइए मैं आपको पीछे लेके चलता हूँ। यह पीछे देख सकते हैं, इसकी जो चौड़ाई है वो 5.3 फीट की मिल जाती है आपको। और पीछे दो सेंसर भी मिल जाता है। और आप स्टेपनी भी देख सकते हैं जो यूज़ करना ड्राइवर के लिए काफ़ी आसान है, क्विक यूज़ है। और अंदर जो आपको पे लोड मिल जाता है वो 1500 केजी का मिल जाता है। और जी वी डब्ल्यू जो है इसका आपको वो 2940 का मिल जाता है, जो काफ़ी बढ़िया है। ये आप देख सकते हैं। आइए मैं आपको इस साइड से भी दिखा देता हूँ। इस साइड, ये साइड से आप देख सकते हैं, इसमें आप इधर आपको डीजल टैंक मिल जाता है। वो जो, जो डीजल टैंक है आपको वो 35 लीटर का मिल जाता है इसको इधर आपको। और जो इसका आपका टर्निंग सर्किल रेडियस है वो 6000 एम एम का है। पतली गलियों में, सक्रिय रास्तों में ये काफ़ी अच्छा आसानी से निकल जाएगी ये गाड़ी, आपको कंफर्टेबली कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये आप देख सकते हैं intra pickup का बैजिंग आपको पीछे भी दिया हुआ है और ये भी आपको क्रोम में ही दिया हुआ है। नीचे में इसका बैक लाइट है, देख सकते हैं, जो नॉर्मल सा बैक लाइट है, इसे हम मेटाडोर मॉडल भी बोल सकते हैं।
ये आप देख सकते हैं इस साइड से। इसमें जो आपको ग्राउंड क्लीननेस मिल जाता है 193 का मिल जाता है, एक सौ तिरानवे का इसमें ग्राउंड क्लीननेस आपको मिल जाता है, जो काफ़ी सफिशिएंट है एक पिकअप वैन के लिए। इस साइड से आप देख सकते हैं। और इसमें जो बैटरी का आपको, चलिए मैं ज़रा क्लोज़अप में दिखाता हूँ बैटरी को। ये आप देख सकते हैं इसका बैटरी एक्साइड कंपनी का आपको बैटरी मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छे कंपनी है। हर एक इंडिया में दूसरा पहला यूज़ एक्साइड कंपनी का है, बैटरी यूज होता है। ये आप सकते हैं इधर वाइपर और कूलेंट का दिया हुआ है। और पीछे इसका इंजन है, यहाँ से देखिए इंजन दिखता है। इसमें जो इंजन आपको मिल जाता है 1.5 combi rail turbo inter cool diesel मिल जाता है, <clears throat> जो काफ़ी अब बढ़िया है। और कैपेसिटी जो आपको मिल जाता है वो चौदह सौ छियानवे सीसी का मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं इसका एड ग्लू टैंक, जिस इसका एड ग्लू टैंक है वो सोलह लीटर का है। आप नीचे इसका इंजन को देख सकते हैं। ये जो इंजन है आपका पावर बना के देती है वो 59.5 के बी डब्ल्यू का 4000 आर पी एम पर मिनट 80 एच पी देती है और टॉर्क 220 एन एम का 1750 और 2500 आर पी एम पर मिनट देती है। और जो मैक्स स्पीड है इस इंजन का वो 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से है। और कंपनी जो वारंटी इस पे देती है आपको वो टू इयर्स के देती है और बहत्तर हज़ार किलोमीटर का देती है, जो काफ़ी बढ़िया है। आइए मैं आपको अब इसका इंटीरियर दिखा देता हूँ। कुछ इस प्रकार इसका ये की है, ये आप देख सकते हैं नॉर्मल सा की है। अभी भी सेंट्रल लॉक किया का ट्रेंड नहीं आया है पिकअप वैन के लिए। ये आप देख सकते हैं हैंडल भी काफ़ी यूनिक डिज़ाइन में है डोर इसका, यूज़ करना काफ़ी आसान है। ये आप देख सकते हैं इसका गेट को खुलने के बाद इसका डोर पैड भी देख सकते हैं, पूरा फाइबर में है। और पहले जो इतना पिकअप आते थे आप देखे होंगे कि उसमें कूड का रहता था, और ये काफ़ी बढ़िया है। ये आपका परमानेंट है, तो काफ़ी बढ़िया है। ये आप देख सकते हैं इसमें रोटेट करके ये आपको उस हिसाब डाउन करना होगा। ये ओल्ड मॉडल ही पहले इसमें चलती है। ये आप देख सकते हैं गेट अब खोलने और अंदर से बाहर अंदर खींचने के लिए दिया हुआ है। ये आप देख सकते हैं लॉक अनलॉक, एक लीटर का बोतल होल्डर भी डाल सकते हैं आप यहाँ पर। और ये देख सकते हैं फुट पैड, इस पर आप पैर रख के अंदर जा सकते हैं। और इंटीरियर कुछ इस प्रकार दिख रहा है। ये आप देख सकते हैं ग्रैब हैंडल भी दिया हुआ है इधर से चढ़ने के लिए आपको, जो काफ़ी आसान होगा चढ़ने में। ये आप देखते हैं इंटीरियर। आइए मैं आपको इसका क्लच के बारे में कुछ बता दूं। क्लच जो है इसका 240 एम एम का है, जो 240 एम एम तक दीप्त करता है पूरा। और जिसका ब्रेक है आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिल जाता है और बैक में रियर में आपको डम ब्रेक मिल जाता है।
आइए मैं आपको अब अंदर जाके दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है आपको, जिसमें टेम्परेचर और डीजल बता रहा है, गेज। ये आप देख सकते हैं हॉर्न भी काफ़ी लाउड है, अब पूरा रफनेस का फील दिया हुआ है पूरा स्टीयरिंग में काफ़ी अच्छा है। जो इसमें आपको स्टीयरिंग मिल जाता है वो हाइड्रोलिक पावर मिल जाता है स्टीयरिंग। ये आप देखते हैं पूरा डैशबोर्ड में रफनेस है, काफ़ी अच्छा फील देता है रफनेस अच्छी। ये आप देखते हैं इसका गियर फाइव मैनुअल गियर है, इसका फाइव मैनुअल गियर है, काफ़ी स्मूथ है गियर इसका। और बीप भी करेगा आप जब गियर जहाँ जहाँ लगाना आपको इसमें बीप करके बताते रहता है। ये आप देखते हैं यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस दिया हुआ है, यहाँ पर म्यूज़िक प्लेयर आप लगा सकते हैं। ये एसी एसी आता है इसके अपर मॉडल में। ये आपका देखते हैं यूएसबी पोर्ट चार्जिंग के लिए, इधर भी थोड़ा सा स्पेस दिया हुआ है। इसका ग्लव बॉक्स आप देख सकते हैं, मैं की से आपको खोल के दिखाता हूँ। ये कुछ इस प्रकार की से खुलता है, सफिशेंट है यूज़ करने के लिए, छोटा मोटा पेपर वर्क रखने के लिए आपको इसमें काम आ सकता है। ये मैं इसको अब बंद कर देता हूँ। ये आप इस साइड भी डोर देख सकते हैं, ये इस साइड भी ग्रैब हैंडल दिया हुआ है पैसेंजर साइड को चढ़ने के लिए, काफ़ी बढ़िया है ये भी। ड्राइवर साइड भी है, यूज़ करना काफ़ी आसान है, पूरा ग्रैब पकड़ता है। ये ये आप और को देख सकते हैं, ये केबिन लाइट आप देख सकते हैं, नॉर्मल ही केबिन लाइट आता है। ये आप देखते हैं सनवाइज़र, इसमें मैन्युफैक्चर का डेट कुछ लिखा हुआ है, मैनी ये आप देख सकते हैं इधर वाइपर लो हाई इधर से कंट्रोल कर सकते हैं। ये हेडलाइट का हो गया, इधर से आप लो बीम हाई बीम कर सकते हैं। क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। ये अपने नीचे आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर हेडलाइट लेवलर दिया हुआ है, वन टू थ्री जितने लेवल भी आप सेट कर सकते हैं। इको का स्विच भी है, जो आप इको का स्विच होने से क्या फ़ायदा है कि आपको माइलेज अच्छा मिल सकता है। जब आपका गाड़ी लोड नहीं है तो इस इको का बटन दबा दे, काफ़ी अच्छा आपको माइलेज गाड़ी प्रदान करेगा। ये इसका हैंड ब्रेक देख सकते हैं, हैंड ब्रेक भी काफ़ी अच्छा है, मॉडर्न डिज़ाइन में है और काफ़ी अच्छा है। रफनेस का फील इसमें भी दिया हुआ है पूरा और काफ़ी मजबूत भी है। ये आप देख सकते हैं, पहले जो मिलता था पाइप वाला जो आता है उससे काफ़ी बेहतर लग रहा है ये। ये अब कुछ ये अब हम सीट का कुशनिंग को चेक करते हैं ज़रा कैसे कंपनी देती है। ये आप देख सकते हैं ठीक ठाक है, एवरेज है, यूज़ टू है आप, नॉट सो गुड मगर यूज़ टू है।